Hello students, welcome to the YouTube channel Be Prepare for UGC NET. Don't forget to subscribe the channel and press the bell icon for latest videos update.
YouTube chain class की सीरीज के आज हम आ गए हैं यूनिट research aptitude के फाइनल सेशन पर, जहां पर हम कर रहे हैं latest previous year questions of research aptitude. नमस्कार, मेरा नाम है shafalibajaj. मैं आपको अपने चैनल के थ्रू प्रोवाइड करवा रही हूं NTA NET paper 1 and paper 2 commerce से related free of cost classes. Totally free of cost हैं ये क्लासेस। अगर अभी तक आपने वो क्लासेस नहीं देखी है तो उनके लिंक्स जो हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। आज जो है हम करने वाले हैं research aptitude को कंप्लीट। research aptitude के मैं सारे टॉपिक्स आपको अपने चैनल पर प्रोवाइड करवा चुकी हूँ, उनके ऊपर वीडियोस, और अब मैं लेकर आई हूँ उसके june 2020 के अंदर आए हुए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, जो आपके क्वेश्चंस अभी आपके june 2020 के एग्जाम में आए थे, जो एक्चुअली काफी इंपॉर्टेंट है। टॉप 10 क्वेश्चंस मैं आपके यहाँ पर डिस्कस करने वाली हूँ, जिससे आपको काफी हेल्प मिलेगी समझने में कि research aptitude के क्वेश्चन किस टाइप से पूछे जाते हैं और कौन-कौन से टॉपिक्स के ऊपर क्वेश्चन जो है वो हाल ही में पूछे गए हैं। ओके, तो आज की ये वीडियो शुरू करने से पहले मैं थोड़ा सा अपडेट आपको unacademy की तरफ से देना चाहती हूँ, क्योंकि ये unacademy स्पॉन्सर्ड वीडियो है। आपका ज्यादा टाइम ना लेते हुए जल्दी से चलते हैं unacademy के अपडेट पर। unacademy हो सकता है आपके लिए perfect study partner for NTA UGC-NET। यहाँ पर आपको प्लस सब्सक्रिप्शन के साथ साथ इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स आपको टीच करवाते हैं, लाइव क्लासेस, लाइव टेस्ट और क्विजेज आपके कंडक्ट करवाए जाते हैं, structured courses and PDF material के साथ आपको यहाँ तक कि पर्सनल कोच भी अवेलेबल करवाया जाता है, स्टडी प्लानर आपका प्रिपेयर किया जाता है, स्टडी बूस्टर सेशंस आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं, डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशंस आपको यहाँ मिलते हैं, preparatory study material, unlimited practice के साथ साथ स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज और एसओपी और इंटरव्यू की प्रिपरेशन भी आपको यहाँ करवाई जाती है। इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स जो हैं वह यहाँ पर आपको सर्विसेज दे रहे हैं, टीचिंग प्रोवाइड करवा रहे हैं। डेली बैचेस आपके मंथ, आपके हर मंडे आपके डिफरेंट बैचेस शुरू हो रहे हैं। यहाँ पर complete MCQ batch, excellence batch, MCQs batch. Subscription लेने के लिए आपको क्या करना है, ऐप पर जाना है, गेट सब्सक्रिप्शन के बटन के ऊपर क्लिक करना है, आपके पास सारी डिटेलिंग आ जाएगी फीस की। उसके ऊपर क्लिक करने से पहले हैव अ रेफरल कोड के ऊपर आपको करना है क्लिक और आपको रेफरल कोड के अंदर भर देना है S H A F A L I N T A, Shefali N T A fill करने के बाद आपके जो है डायरेक्टली आपको 10% डिस्काउंट मिल जाएगा इस सभी फीस स्ट्रक्चर के अंदर। तो जल्दी से जो है ये रेफरल कोड अप्लाई कीजिए और इस मौके का फायदा उठाइए। यहाँ पर जो है आपके लिए आपको पता चल चुका है NTA ugc-NET का जो एग्जाम है आपका वो मई के अंदर कंडक्ट होने वाला है, इसलिए आपके एमसीक्यू बैचेस आपको प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं टॉप एजुकेटर्स के थ्रू। फिफ्टींथ फैब से ये शुरू हो रहे हैं। Paper 1 English, history, political science, computer science सबके लिए आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं। तो आप जल्दी से इसके लिए एनरोल कर लो। और इसी के साथ मैंने आपको जो अपडेट दिया है 10% डिस्काउंट वाला इस रेफरल कोड के थ्रू, वो जल्दी ही खत्म होने वाला है। थोड़े ही टाइम के लिए आपके लिए 10% डिस्काउंट रह गया है, तो जल्दी से इस रेफरल कोड को अप्लाई करो और इसको सब्सक्राइब कर लो जल्दी से। ओके, तो ये रहा आपके लिए अपडेट। अब हम चलते हैं अपनी वीडियो पर।
ओके, तो अभी हम चलते हैं ugc net June 2020 के फर्स्ट क्वेश्चन पर। यहाँ पर आपको जो क्वेश्चन पूछा गया है वो एग्जैक्टली आपके research aptitude के सिलेबस से बिल्कुल अलग है। यहाँ पर बात की गई है टू टाइप्स ऑफ एरर की। रिसर्च वर्क जब किया जाता है तो दो टाइप की एरर यहाँ पर आ सकती है। मैं पहले ही आपको बता देती हूँ, चांस एरर जिसे हम रैंडम एरर भी कह सकते हैं और systematic error second type of error. अब इस क्वेश्चन के अंदर आपका वैसे तो ये टॉपिक भी क्लियर हो जाएगा, बट मैं आपको यहाँ पर समझा भी दूंगी साथ में कि क्या बोला गया है। आपको क्या कहा गया है, दो स्टेटमेंट्स आपको दी गई हैं, स्टेटमेंट्स आपको बतानी है कौन सी ट्रू है, फॉल्स है, कौन सी करेक्ट है, कौन सी इनकरेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर स्टेटमेंट वन बोला गया है चांस और एक्सीडेंटल एरर जो एक ही है, ठीक है, in research will cause obtained results to depart from the true value as often in one direction or in other। ये कह रहे हैं कि आपकी जो चांस एरर है और एक्सीडेंटल एरर है रिसर्च के अंदर, वो आपके जो रिजल्ट्स आए हैं उससे, उसके ट्रू वैल्यू से या तो एक डायरेक्शन की तरफ मूव हो जाती है या दूसरी डायरेक्शन की तरफ। That means chance error है ना, तो that means chance error का मतलब क्या है कि हमेशा रिजल्ट कभी क्या आएगा और कभी क्या आएगा, मतलब एक जैसा कभी नहीं आएगा इस टाइप, इस टाइप की एरर के अंदर। तो स्टेटमेंट वन आपकी, वैसे दोनों स्टेटमेंट्स आपकी करेक्ट मैं आपको पहले ही बता देती हूँ, ठीक है। स्टेटमेंट सेकंड क्या बोला गया है, सिस्टमेटिक एरर जो है वो रिजल्ट्स वेरी करती तो है लेकिन एक पर्टिकुलर डायरेक्शन के अंदर, मतलब ऐसा नहीं है कि कभी कम या कभी ज्यादा, वन डायरेक्शन या अनदर, ये आपका हमेशा चांस या एक्सीडेंटल एरर में होता है। लेकिन सिस्टमेटिक एरर में आपका रिजल्ट जो है वो हर बार एक पर्टिकुलर डायरेक्शन के अंदर चेंज आएगा। That means अब रिसर्चर इसे इजीली कैच आउट कर लेगा, है ना, इजीली कैच आउट कर लेगा। यही बोला गया है कि ये जो है मोर लाइकली टू कैच है, रिसर्चर जो है इसे ढूंढ सकता है, पता लगा सकता है। Surprise then is chance error. Chance error से, एक्सीडेंटल एरर से, रैंडम एरर से इजी होता है सिस्टमेटिक एरर को फाइंड आउट करना। तो यस, ये दोनों स्टेटमेंट्स ही सही हैं, statement first and second are correct, दोनों बिल्कुल सही हैं। ये आपको ध्यान रखना है कि अब ये दो टाइप्स की एरर है, चांस एरर और सिस्टमेटिक एरर। अगर कोई डाउट हो तो आप उसके लिए कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट कर सकते हो। ओके, तो अब हम आ गए हैं अपने सेकंड क्वेश्चन पर। यहाँ पर क्या है, आपको मैच दिया गया है, डिफरेंट टाइप ऑफ आपको रिसर्च मेथड्स दिए गए हैं, experimental, ex post facto, descriptive, ethnographic. जहां पर हम इसे फर्स्ट ही पढ़ते हैं डिटेल डिस्क्रिप्शन, तो डिस्क्रिप्शन जहां पर डिटेल डिस्क्रिप्शन है तो और सोचने की जरूरत ही नहीं है, तो आपकी descriptive survey method is detail description C का तो यहाँ पर फर्स्ट बनता ही है। अगर सी का फर्स्ट बनता है तो हम इजीली इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं जहां पर हम एक ही क्वेश्चन के अंदर, एक ही पॉइंट के अंदर कंफर्म है कि हाँ इसका ये बनेगा। तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर वैसे ही सही हो गया है। उसके अलावा अगर ए का जाएं तो experimental method, studying the effect, yes manipulating, हम इंडिपेंडेंट वेरिएबल को मैनिपुलेट करके डिपेंडेंट वेरिएबल के ऊपर उसका इफेक्ट देखने, देखते हैं, तो that is called the experiment ना, एक्सपेरिमेंटल रिसर्च। इसके ऊपर मैं आपको वीडियो दे चुकी हूँ, आपको इजीली क्लियर हो जाएगा ये टॉपिक। उसके बाद अगर आपको पूछा गया है ex post facto, ex post facto के अंदर आपको बताया गया है Conducting a probe into causal factors on the basis of evidence, जो एविडेंस है उसके बेसिस पर हम जो है कैजुअल फैक्टर्स के ऊपर रिसर्च वर्क कर रहे हैं। इथनोग्राफिक के अंदर आपका आ चुका है studies, uh, design to obtain information concerning the current status of phenomena, phenomena के करंट स्टेटस को, uh, चेकआउट करते हुए उससे इंफॉर्मेशन निकालना, तो यहाँ पर डी का सेकेंड आपका आ रहा है, तो डेट इज कंफर्म्ड कि फोर्थ ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। ओके, तो अब हम अपने थर्ड क्वेश्चन पर आ गए हैं जहां पर आपको डिफरेंट स्टेटमेंट्स के अंदर से चूज करना है करेक्ट ऑप्शन को कि कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर सही जाएगी। तो क्वेश्चन बोला गया है आपको, अगर आपको रिसर्च सिचुएशन के अंदर किसी पर्टिकुलर स्टेटिस्टिक्स को आपने सिग्निफिकेंट डिक्लेयर कर दिया है तो उसका मतलब क्या होगा, इनमें से कौन सी जो डिसीजंस हैं वो आपके लॉजिकल होंगे, टेनेबल होंगे, ठीक है। तो नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर दिया गया है, अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर दिया गया है, नल हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर दिया गया है, अल्टरनेटिव को रिजेक्ट कर दिया गया है, null hypothesis along with alternative दोनों एक्सेप्ट कर दिए गए हैं। पहली बात तो ई तो हो ही नहीं सकता क्योंकि दोनों एक साथ एक्सेप्ट हो नहीं सकते। आपको बोला गया है जब आपका जो स्टेटिस्टिकल मेथड है उसे सिग्निफिकेंट डिक्लेयर कर दिया जाए तो इसका मेथड क्या, इसका मतलब क्या है कि null hypothesis is rejected and alternative hypothesis is accepted. तो यहां पर आपका ए और बी जो है वो दोनों fourth option is correct, A and B. Okay, तो अब हम आ गए हैं अपने फोर्थ क्वेश्चन पर, अ वेरी इजी क्वेश्चन जो आपको यहाँ पर june 2020 के अंदर पूछा गया था। यहाँ पर क्या बोला गया है आपको, आपको डिफरेंट स्टेटमेंट्स दी गई हैं, उन स्टेटमेंट्स में से आपको करेक्ट आंसर जो है उन स्टेटमेंट्स को सिलेक्ट करना है कि कौन सा सही है जो आपसे पूछा गया है। आपको बोला गया है इंडिपेंडेंट वेरिएबल के बारे में, कौन सही से डिस्क्राइब करता है कि इंडिपेंडेंट वेरिएबल कौन सा है। इंडिपेंडेंट वेरिएबल एक्चुअली कौन सा होता है, जब भी हम रिसर्च को करते हैं, एक्सपेरिमेंटल रिसर्च को करते हैं, तो वहां पर हम इंडिपेंडेंट एक वेरिएबल होता है, एक डिपेंडेंट वेरिएबल होता है। इंडिपेंडेंट वेरिएबल वो होता है जिसको चेंज करने से डिपेंडेंट वेरिएबल में कुछ फर्क पड़ रहा है, और डिपेंडेंट वेरिएबल वो होता है जिसके अंदर कोई असर, कोई फर्क देखा गया है। तो इंडिपेंडेंट वेरिएबल की यहाँ पर बात की गई है, दैट मीन्स वो एक मेन वेरिएबल है यहाँ पर जिसको चेंज करके हम इंडिपेंडेंट, जिसको मैनिपुलेट करेंगे हम एक तरह से कह सकते हैं, ठीक है। तो it is the cause in cause effect relationship. Yes, cause और इफेक्ट रिलेशनशिप में दैट मींस रीजन, कारण और उसका प्रभाव, ठीक है। कोज और इफेक्ट रिलेशनशिप में ये कोज है, हाँ ये कारण है क्योंकि हम इसको बदलेंगे तब कोई ना कोई इफेक्ट हमें देखने को मिलेगा, तो ए तो बिल्कुल करेक्ट है। It is the effect in the cause effect relationship, तो ये तो गलत है, ये तो बोल रहा है कि ये उल्टा है इसका, नहीं तो बी तो हुआ है नहीं, ठीक है। कोज वाला तो पॉइंट आपका कंफर्म है कि ये सही है। फिर आपको बोला गया, यहाँ पर बोला गया है it is the condition और कैरेक्टरिस्टिक्स विच इज मैनिपुलेटेड। यस, जो मैनिपुलेट किया जाता है एक्सपेरिमेंटल स्टडी के अंदर, यस ये बिल्कुल सही है। तो ए और सी यहाँ पर कंफर्म है कि हमारे सही है, तो उसके according C option is the correct answer. तो यहाँ पर अगर डी और ई की बात करें तो ये कैसा वेरिएबल है जो अंडर कंट्रोल रखा जाता है? नो, अंडर कंट्रोल तो वही रखा जाता है जो डिपेंडेंट होता है, ठीक है। और it is a kind of response variable, तो ये रिस्पॉन्स भी वेरिएबल नहीं है क्योंकि ये रिस्पॉन्स शो नहीं करता, ये तो आपको, आप तो सिर्फ इसको मैनिपुलेटिव वेरिएबल बोल सकते हो जिसको आप मैनिपुलेट करते हो, रिस्पॉन्स तो आपको डिपेंडेंट वेरिएबल दिखाता है। तो ए और सी जो है यहाँ पर कंफर्म्ड, कंफर्म्ड, क्लियर कट बिल्कुल सही पॉइंट्स है यहाँ पर।
ओके, तो अब हम आ गए हैं अपने फिफ्थ क्वेश्चन पर, जहाँ पर आपको दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं। स्टेटमेंट्स का ट्रू और फॉल्स होना पूछा गया है कि कौन सा सही है। स्टेटमेंट वन आपको बोला गया है कि फंडामेंटल जो आपकी रिसर्च होती है उसके अंदर इंक्वायरी का गोल यही रहता है कि आप किस तरीके से उसके अंदर नॉलेज के फंड को इंक्रीज कर सको। डेट मीन्स आपका गोल यही है कि हमें फंड ऑफ नॉलेज को इंक्रीज करना होता है। तो बिल्कुल सही है, fundamental research is the knowledge based सारी की सारी रिसर्च है आपकी, ठीक है। तो ये इसके अंदर फंड, आपकी फंड ऑफ नॉलेज जो है वो इंक्रीज होना ही आपका मेन इंक्वायरी का गोल होता है, ठीक है। एक्शन रिसर्च बोला गया है, एक्शन रिसर्च एक ऐसी रिसर्च है जो प्रैक्टिशनर के लिए, प्रैक्टिशनर के द्वारा प्रैक्टिशनर के लिए और उसी के साथ प्रैक्टिशनर की रिसर्च है। तो बिल्कुल सही है, एक्शन रिसर्च जो है वो आपकी इमीडिएट कोई भी प्रॉब्लम आ गई है तो उसके सॉल्यूशन के लिए ये की जाती है, ठीक है। उसके अलावा कोई सिचुएशन को आपको इंप्रूव करने के लिए ये रिसर्च की जाती है। तो ये टोटली जो है वो रिसर्चर के लिए रिसर्चर ही करता है अपने खुद की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट्स आपके बिल्कुल सही है। Statement first and second both are correct. First option is the right answer here. Okay, तो यहाँ पर आपके लिए आ गया है सिक्स क्वेश्चन, जिसके अंदर बोला गया है एक्शन रिसर्च के बारे में आपसे पूछा गया है एजुकेशन के फील्ड में कौन सा आर्ग्यूमेंट बिल्कुल सही है। Okay, the researcher breaks fresh ground in the field of inquiry, inquiry के फील्ड में वो फ्रेश ग्राउंड को ब्रेक करता है। The knowledge is applied to extend further generalisation, further generalisation के लिए नॉलेज अप्लाई की जाती है। कुछ नए प्रिंसिपल्स जो है फॉर्मुलेट किए जाते हैं, अ, इवेंट्स को एक्सप्लेन करने के लिए। या fourth one is educational situation के अंदर एज वेल एज प्रैक्टिशनर की एजुकेशनल की सिचुएशन भी और प्रैक्टिशनर की जो एजुकेशन है वो भी उसके अंदर एक चेंज आता है फॉर द बेटरमेंट, बेटरमेंट के लिए। तो यस, इम्प्रूवमेंट के लिए एक, अ, मेन जो अभी सिचुएशन है उस सिचुएशन को, अ, जो है इम्प्रूव करने के लिए हम एक्शन रिसर्च को करते हैं एजुकेशन के अंदर। तो ये fourth point is almost correct, बिल्कुल सही है आपका। Fourth answer is the right answer here. Okay, तो अब आ गए हम अपने सेवन्थ क्वेश्चन पर, जहाँ पर आपको पूछा गया है कौन से स्केल ऑफ मेजरमेंट में क्लासिफिकेशन, ऑर्डर और इक्वालिटी ऑफ यूनिट्स जो है वो इंश्योर की जाती है। डैट मीन्स जो यूनिट्स है वो प्रॉपर इक्वल इक्वालिटी पर है, ऑर्डर और क्लासिफिकेशन उनकी जो है वो इंश्योर्ड है, फाइनल है। तो ये होता है आपका इंटरवल। इंटरवल जो स्केल ऑफ मेजरमेंट है आपके लिए third option is the correct answer. Ordinal nominal अलग अलग होते हैं आपके, इंटरवल जो है यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ओके, तो अब हम आ गए हैं अपने एट्थ क्वेश्चन पर, जहाँ पर आपको बोला गया है एक्सपेरिमेंटल और एक्स पोस्ट फैक्टो रिसर्च के अंदर क्रिटिकल डिफरेंस कहाँ है आपको पूछा गया है। तो यहाँ पर आपको बोला गया है सिलेक्शन ऑफ सैंपल, सैंपल की सिलेक्शन में कोई डिफरेंस है नहीं, दोनों के अंदर सैंपल सिलेक्ट होते हैं। Causal connection between two variables, yes दोनों के अंदर कैजुअल कनेक्शन होता है वेरिएबल्स के बीच में। Use of research tools, research tools का यूज करना, तो यस दोनों के अंदर रिसर्च टूल्स का यूज किया जाता है, तो कोई डिफरेंस नहीं है। तो लास्ट ही आपके लिए बचा है control and manipulation of independent variable. Yes, independent variable को कंट्रोल करना, मैनिपुलेट करना, ये जो है इसके अंदर चेंजेस होते हैं। एक्सपेरिमेंटल जो रिसर्च है उसके अंदर हम मैनिपुलेशन करते हैं और एक्सपोस्ट फैक्टर के अंदर हम कुछ भी मैनिपुलेट नहीं करते हैं, उसको एग्जैक्ट सिचुएशन में ही फाइंड आउट करते हैं, ऑब्जर्व करते हैं।
ओके, तो अब हम आ गए हैं अपने नाइन्थ क्वेश्चन पर। अब वेरी वेरी इजी क्वेश्चन जिसके अंदर सिंपली आपसे डायरेक्टली पूछा गया है रिसर्च मेथड के बारे में। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि कौन से रिसर्च मेथड के अंदर कैजुअल रिलेशनशिप्स को इस्टेब्लिश कर किया जाता है और जो डिफरेंट वेरिएबल्स हैं उनके बीच में कंट्रोल करके, that means independent variable, moderator, moderator और डिपेंडेंट वेरिएबल। तो सीधी सी बात है, इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वेरिएबल की बात ही आपकी आती है सिर्फ एक्सपेरिमेंटल मेथड के अंदर। Fourth option is the correct answer here, very very clearly. Okay, तो अब हम आ गए हैं टेंथ क्वेश्चन के ऊपर, last but not the least, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके लिए काफी काम का हो सकता है, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है आपका 101% हो चुका है कि आपके पेपर में मिल ही जाएगा। सैम्पलिंग प्रोसीजर्स के बारे में आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, इसके लिए वीडियो जो है मैंने आपके लिए प्रोवाइड की है, उसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। ओके, तो यहाँ पर आपको बोला गया है कौन से सैम्पलिंग प्रोसीजर को आपको आइडेंटिफाई करना है इक्वल और इंडिपेंडेंट चांस वाले को, दैट मीन्स जो अपने यूनिट्स को इक्वल और इंडिपेंडेंट चांस देता है। तो इक्वल और इंडिपेंडेंट चांस आपके रैंडम सैम्पलिंग मेथड्स के अंदर मिलता है, नॉन रैंडम के अंदर आपको जो है वो इक्वल चांसेस उन सभी यूनिट्स को नहीं मिल पाता है। तो यहाँ पर आपको डिफरेंट सैम्पलिंग प्रोसीजर बोले गए हैं, quota, stratified, dimensional, random and systematic. तो यहाँ पर रैंडम जहां पर बात आ गई तो रैंडम सैम्पलिंग प्रोसीजर तो आएगा ही, तो ये आपका कंफर्म्ड है, डी आएगा। ठीक है, तो डी अगर देखा जाए, अगर इसके थ्रू हम चूज करें तो यहाँ पर हमें तीन ऑप्शंस मिल रहे हैं, तो कोई अभी फायदा नहीं है। उसके बाद अगर हम बात करें स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग मेथड, ये भी हमारा रैंडम सैम्पलिंग मेथड है, और सिस्टमेटिक सैम्पलिंग मेथड भी, अ, जो प्रोसीजर है आपका वो भी आपका रैंडम सैम्पलिंग मेथड है। तो आपका आंसर हो गया बी डी ई। सिंपली अगर आपने इसके बारे में पढ़ा है तो बहुत ही इजीली आप इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हो और इस टॉपिक को जरूर कवर कर लो, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये आपके लिए। होप सो आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल आइकन को प्रेस करना ताकि लेटेस्ट वीडियोस अपडेट जो है वो आपको मिलते रहे। Okay students, bye bye, take care, have a nice day. और यस, इन जो टॉपिक से रिलेटेड जो वीडियोस हैं, जो क्लासेस हैं, उनके लिंक्स आपको सभी के सभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएंगे। So check out the description box.